प्रिये छात्रों नमस्कार आज हम आपसे थ्री डैमेशनल क्वाडिनेट जोमेट्री के एक महत्पूर्ण प्रस्ण पर चर्चा करेंगे आज का प्रस्ण यह है कि हमें दो रेखाओं की बीच का कॉन गयात करना है तो इन दो रेखाओं की बीच का कॉन गयात करने के लिए प्रस्ण को हम तीन कैटेगरी में बाढ़ते हैं एक पहली काटेग्री तो यह माल लिजी आप कि दौनों रेखाओं के डायरेक्शन्स को साइंस दिये हुए हैं एक दूसरी काटेग्री माल लिजी आप दौनों रेखाओं के डायरेक्शन्स रहसुच दिये हुए हैं और एक टीसरी काटेगरी मान लिजी आप जिसमें आपको एक लाइंग के डियरेक्शन को सैंस दिये हुए हैं और एक लाइंग के आपको डियरेक्शन्स रहसूज दिये हुए हैं आज हम आपको जो अभी हमने आपको दूसरी काटेग्री बतलाई थी उस काटेग्री के अंतरकत प्रशन को हलकर के समझा रहे हैं अर्थाथ ऐसी दो लानों के बीच में एंगिल निकालना है दो रिखाओं के बीच का एंगिल निकालना है जिसके डायरेक्शन्स रहसोज दिय पात कहते हैं दो रिखाओं के दिकन पात दिये हुए हैं उन रिखाओं के बीच का कौन ग्याद करना है तो देखिए आज क्या प्रस्म बनता है हिंदी में ये प्रस्म बनेगा आपका उन दो रिखाओं के बीच का कौन ग्याद कीजे जिसके दिक अनपात एक कॉमा एक कॉमा दो और अंडरूट तीन मानस बन मानस अंडरूट तीन मानस बन और चार हैं तो हम प्रस्म को हल कर रहे हैं जैसा कि आपको बतला दें अगर दोनों रिखाओं के बीच के डारेक्शन्स रह सोच दिये हुए होते हैं तो उनके बीच का कौन निकालने का फ निकालते हैं कि एफन डीवन अवगन और और पहली डाहरा के डायरेक्षंचन स्रह हो जाए और देखिए तो डीया है नों कि दिया है पहली रेखागे डायरक्ष रहसूज एवन बरावर एक बीएवन बरावर एक टीटा अंस है तो हमारी यह फानमुल बनता है cos theta बराबर a1 a2 plus b1 b2 plus c1 c2 upon under root a1 square plus b1 square plus c1 square into under root a2 square plus b2 square plus c2 square इस समीकर में हम a1 b1 c1 a2 b2 और c2 के मान लगा देंगे तो हमारे लिए प्राप्त हो जाएगा cos theta बराबर a1 के स्थान पर मानस 1 लगा दिया a2 के स्थान पर under root 3 मानस 1 लगा दिया b1 के स्थान पर 1 लगा दिया और b2 के स्थान पर हमने मानस under root 3 मानस 1 लगा दिया c1 के स्थान पर हमने 2 लगा दिया और c2 के स्थान पर हमने 4 लगा दिया और नीचे a1 square plus b1 square plus c1 square है इसलिए आपका हो जाएगा का स्क्वार प्लस 10 का स्क्वार प्लस 12 स्क्वार और यहां पर आपका है फिसक्राइब प्लस 10دة-4 यह वानी दिने क्शाट म 왔 je other है को हमारा युद्य और संप्लिफाइब अंडर रूट तीन इसका मानस इसका हो जाएगा मानस अंडर रूट तीन मानस बन और यह और 4 का multiply करेंगे 8 अब अब आप दिखें अन्डरूट 1 का स्कॉार 1 हो गया तू का स्कॉार 4 हो गया इसको जब हम खोलेंगे X-Y-K-Square की identity से तो यह हो जाएगा X-Square मतलब under root 3 का Square जो 3 के बराबर होता है इन दोने के multiply का दूना 2 under root 3 यह आ जाएगा इसका Square यह आ जाएगा और जब अगर इस पकार से लिखा होता है मानस X-Y का Square तो यह बराबर होता है X-Y-Square के तो इसलिए पहले हमने इसको इस फार्म में लिख लिया और फिर इसको हमने इस identity से खोल दिया X-Y-Square को जो identity होती है X-Square plus 2XY plus Y-Square उस identity से उसको खोला हमने तो देखिए हापर तो यह आ गए आपके 3 प्लस के है और 1 प्लस के यह है 16 प्लस के यह है आपके 20 प्लस के यह आ गई मानस के 2 अंडरूर 3 यह आ गए आपके और इसको जब खोलेंगे हम तो अंडरूर 3 का X-Square आएगा 3 और इन दोनों का मल्टिप्लाई तो दूना आएगा 2 अंडरूर 3 और इसका X-Square आगा 1 मानस के 2 अंडरूर 3 यह है प्लस के 2 अंडरूर 3 यह है यह आपसमें कैंसल हो जाएंगे अब आपका बनेगा आएगे 20 और 3 थेश और 24 अंडरूर 24 ही आ गया तो आपका आ गया cos theta बराबर 6 अपन अंडरूर 6 अंडरूर 24 यह बराबर आ जाएगा 6 आपका यह आ जाएगा और यह हो जाएगा आपका अंडरूर 6 और इस अंडरूर 24 को लिख सकते हैं हम 2 अंडरूर 6 तो यह आपको लिख देंगे हम 2 अंडरूर 6 और यह 6 यह आ गया आपका इस अंडरूर 6 और अंडरूर 6 यह मिटिप्लाई हो जाएगी 6 और आपका 2 यह आ जाएगा इससे ही कैंसल हो जाएगा एक उपर बचाएगा हर में अंस में तो यह आपको वजाएगा 1 अपॉन 2 तो कॉस थीटा बराबर आया आपका 1 अपॉन 2 और यह बराबर होता है कॉस 60 के कॉस थीटा बराबर आया आपका और शिश्टी के तो थीटा बराबर आपका आगया 60 अंस और इससे आप रेडियन में लिखना चाहें तो आप रेडियन में लिख सकते हैं इसके परकार से आपको ग्यात हो गया कि जिन रेखाओं के आपको डारेक्शन रेसोच दिये हुए थे उनके बीच का कौन साथ हंस है या आप उसको किसकते हैं पाइवटे तीन रेडियन है यह आपके दोनों अंसर सही है कि इस पकार से आप अंद्र प्रशन को भी कर सकते हैं यदि प्रशन के अंदर हैं दोनों रेखाओं के डायरेक्शन को साइंस दिये हुए हैं अर्था दिक को जाए दी गई हैं तो एक दिक को कहते हम एक दिक को जाओ कहते हैं हम L1, M1 और N1 और दूसरी रेखाओं के दिक को जाओ होती है L2, M2, N2 तब इन दोनों रेखाओं के बीच का कौन ग्याद करने के लिए हमें सुथ का साहरा लेते हैं को जाओ थीटा पराबर L1, L2 पिलस M1, M2 पिलस N1, N2 कहने का ताथ पर यह हैं कि यदि हमारे लिए रेखाओं के एक्ट्टल डार्रक्सन स्कों साइन दिये हुए हैं तो हम इस सुथ से निकालेंगे और यदि रेखाओं के डार्रक्सन से सुथ दिये हुए हैं तो हम इस कर दो है। तो अब चुंकर हमारे लिए इस प्रश्न के अंदर दोनों रसोप्य हुए थे इसलिए हम ने सुध का प्रेयों करके रेखाओं की बीच का कॉन नंकाल लिए हमारे वी जहाओं आ एक रहा हमारा वह सांत अरशा हम स्कूवं पारइबर ए त्री रेडिन भी दिख सकते हैं इसलिए इस पकार से प्रसद्चे हो गें मेरे से देखकर हल कीजिए उत्र मिलाइए समझने का प्र्यास किजिए आपके प्रसद्च अगर आप इस पर किया के साफ़ से करेंगे तो 100% सही जाएंगे आप इन पर विचार करिए अगली बार आपको हमको ये एक नया प्रस्ण महत्पूर्ण प्रस्ण लेकर चलेंगे आज के लिए ही पर ब्राम देते हैं धन्यवाद